दोस्तो अगर आप Excel में blank rows को one by one delete करके परिसान हो गए हैं तो इस trick को follow किजिए आपको data के inside किसी Excel पर click करना है और keyboard से ctrl G press करना है आपको इस तरह का एक dialogue box so होगा आपको special पर जाना है then आप यहाँ पर blanks को select करंगे और ok करदंगे तो आप देखंगे आपके data में present सारी blank rows select हो गई है अब आपको simply keyboard से ctrl minus press करना है then यहाँ पर आपको shift cells up पर click करना है और आपको ok कर देना है तो आप देखंगे सारी blank rows एक साथ delete हो गई है अगर आपको यह trick पसंद आई तो वीडियो को like किजिए